हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे ये doormat. तो ये मैंने doormat बनाया है। आप इसका जैसे योगा के लिए मैट बना सकते हैं, या आप जैसे टेबल का कवर या कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से बनेगा। डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए कपड़े की मैंने कटिंग कर ली है। दो मैंने वाइट कलर के पीस लिए हैं और दो अलग अलग प्रिंट कलर के पीस लिए हैं। सारे पीसेस सेम साइज के हैं। जैसे ये पीस है साढ़े तीन इंच है, तीन एंड थ्री एंड हाफ इंचेस, और यहाँ से है टू एंड हाफ इंचेस। सारे पीसेस सेम साइज के। तो पीस को हम जैसे रेडी करेंगे, जैसे ये वाइट पीस इस तरह से रखेंगे और ये पीस इसके ऊपर इस डायरेक्शन में ऐसे रखेंगे और ये भी हमें इसी तरह रखना है। अब देखिए ये हमारा जो वाइट पीस है ये यहाँ पर आ रहा है, तो इसे हमें इस तरह से निशान लगा लेना है, जिससे हमें ध्यान में रहेगा यहाँ तक है ये पीस। अब ये कॉर्नर जैसे है और ये दो कॉर्नर ऊपर का, इन दोनों को बराबर करके ऐसे लाइन लगा देंगे। ये लाइन लग गई है। अब ये है, ये भी इसी तरह लाइन लगा देंगे बराबर, हमारे एकदम बराबर आनी चाहिए, तभी हम जब सिलाई करेंगे एकदम बराबर पीस बैठेंगे। तो जिस तरह मार्किंग की है उसी तरह हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब सिलाई के लिए जितना कपड़ा रखते हैं उतना रख के ये कटिंग कर देंगे और ये भी हमें इसी तरह ये कट कर लेना है। कटिंग कर ली है। अब ये पीस है जैसे, इसको हम यहाँ से सिल देंगे। तो यहाँ से सिल देंगे तो इस तरह से हमारा एक छोटा सा हाफ ट्रायंगल बन जाएगा। तो कोई और डिज़ाइन भी हम इससे बना सकते हैं, तो वेस्ट नहीं जाएंगे ये पीस। तो ये पीस सिल के रेडी हो गए हैं। अब इनको इस तरह से पलटना है और यहाँ पर प्रेस कर लेनी है। ये भी हमें इस तरह से ऐसे यहाँ पर प्रेस कर लेंगे, या हाथ से ऐसे भी कर सकते हैं। इसके बाद इन पीसेस को ज्वाइन करना है। तो ये पीस ऐसे रखेंगे और ये नीचे को रखा है प्रिंटेड और ये ऊपर को आएगा इस तरह से इस शेप में, और इनको हमें सिल देना है यहाँ पर। तो ये पीस सिल दिया है, यहाँ पर प्रेस भी कर दी है। अब अगर थोड़ा थोड़ा कपड़ा आगे पीछे हो गया है उसे हमें बराबर कर लेना है चारों ओर से। तो ये पीस बन के रेडी हो गया है। इस शेप में हमारा ये पीस बना है। बहुत ही इजी है हमारा ये डिज़ाइन बनाना। तो ये पीस है, इसी पीसेस से हमारी बेडशीट बन जाएगी या कोई भी डिज़ाइन किसी भी चीज़ के लिए आप बना सकते हैं। तो ये मैंने पीस कट कर लिए हैं सेम साइज़ के। अब इन पीसेस को हम अरेंज करेंगे।
जैसे ये पीस है, इससे हमें इस तरह से रखना है इसी डायरेक्शन में, और ये दूसरा पीस है, इससे हमें इस तरह से ऐसे रखना है, और अगला पीस इसी तरह ऐसे रखना है, और ये पीस है ये इस तरह से ऐसे रखेंगे। यहाँ पर ये कलर आएगा, जैसे ब्लू है रेड आएगा, ये ध्यान में रखना है। अब ये पीस हमने सीधा लगाया है तो ये पीस हमारा इस तरह से आएगा, ये सिलाई ऐसे आई जाएगी, तो ये डिज़ाइन ऐसे बनता जाएगा। ये इस तरह से है सिलाई, इसको हमें ऐसे रखना है सीधा। और ये अगला पीस है, यहाँ पे ये कलर का देख लेना है कौन सा रखेंगे, कि यहाँ पर भी हमारा ये एक जैसा हो गया है, तो इसे हमें इस तरह से रख लेना है। और ये पीस ऐसे रखेंगे। दो लाइनें हो गई हैं, इसके बाद ये तीसरी लाइन आएगी। तो ये सिलाई है जैसे इधर को आई है, ये हमारी अब इधर को आएगी। तो ये अगला पीस है, तो इसको हमें इस तरह से ऐसे लगाना है, और ये पीस है ऐसे लग जाएगा, और ये अगला पीस ऐसे है। मैंने बारह पीस लगाए हैं, चार चार हैं हमारे तीनों लाइनों में। तो ये देखिए डिज़ाइन हमारा इस तरह से बनेगा, ये प्रिंट वाला ऐसे बन जाएगा और वाइट वाला ऐसे बनता जाएगा। तो इसी तरह हमें पीसेस लगाने हैं, तो इसी तरह हमारा पूरा डिज़ाइन बनता जाएगा। अब इनको हमें सिल लेना है इसी तरह, जैसे ये लाइन है इसको सिल लेंगे पहले। तो अगर जैसे आपको पता नहीं चलता तो यहाँ पे हमें लाइन का नंबर लिख लेना है, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर। तो एक लाइन के इसी तरह हमें सिल देने हैं, दूसरे भी इसी तरह सिल लेने हैं। एक भी पीस हमारा इधर उधर नहीं होना चाहिए, तो डिज़ाइन हमारा गलत हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं ये लाइन सिलूंगी, ये पीस इसके साथ सिलेंगे, जैसे रखे उसी तरह सिल लेंगे। सारे पीसेस सिल दिए हैं इस तरह से। अब इनको हमें इस तरह से सिलना है, तो यहाँ पर सिलाई लगा देंगे और ये लाइन है ये भी इसी के साथ सिलेंगे। सारे पीसेस मैंने यहाँ पर सिल दिए हैं। तो इसके बाद हमें प्रेस कर लेनी है, जिससे सारे जो हमारी सिलाइयाँ हैं एकदम अच्छे से बैठ जाएंगी। अब देखिए बनने के बाद हमारा ये डिज़ाइन इस तरह से बना है। इतना डिज़ाइन बनने के बाद अब हम इसका doormat बनाएंगे। तो doormat को हमें साइडों में पट्टी देनी है, तो इनमें से एक कलर ले लेंगे। तो जैसे मैंने ये कलर लिया है, तो ये स्ट्रिप्स ले ली है। ये स्ट्रिप्स मैंने चौड़े में ली है, यहाँ से दो इंच है। इसको हमें यहाँ पे इस साइड में लगाना है। यहाँ पर ऐसे रखेंगे और यहाँ से सिल देंगे, और इस साइड में ऐसे रख के यहाँ से सिल देंगे।
दोनों साइड में ये स्ट्रिप्स लग गई है। अब इन दोनों साइड में लगानी है तो यहाँ पर इस तरह रखना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है और ये साइड है, यहाँ भी इसी तरह लगा देंगे। दोनों साइडों में ये स्ट्रिप्स लग गई है। अब ये हमारा थोड़ा बड़ा हो गया है, तो जैसे यहाँ से हो गया है पंद्रह इंच और यहाँ से हो गया है हमारा साढ़े अठारह इंचेस। अगर आपको थोड़ा बड़ा और करना है तो इस साइड से जैसे ये जो मैंने स्ट्रिप्स लगाई हैं चारों ओर, तो यहाँ पे तीन तीन या चार चार इंच की ले सकते हैं, तो बड़ा हो जाएगा। तो इतना बन गया है। अब इसके अंदर हमें कपड़ा लगाना है, तो कपड़ा हमारे पास जैसे कोई पुराना कपड़ा है वो भी हम लगा सकते हैं। तो जैसे हमारे पास कोई बेडशीट है या टावल है उसको हम यहाँ पे लगा सकते हैं, क्योंकि ये अंदर में रहना है। तो ये इस पीस के बराबर मैंने कट किए हैं। जैसे ये पीस है हमारा बेडशीट का है, तो इसे मैंने इस तरह से उल्टा रखा है, ऐसे रखेंगे उल्टी साइड। इसके बाद हमें ये मैंने टावल का, जैसे हमारे पास तौलिए होते हैं पुराने, उसका पीस लिया है, तो ये हम यहाँ पर ऐसे रख लेंगे। इसके बाद हमारा ये पीस आएगा, तो ये पीस भी इसके इस तरह से बराबर रख लेना है। तो ये सारे पीसेस बराबर हो गए हैं। तो इसमें मैंने ऐसे हमारे तीन पीस लग गए हैं, इतना काफ़ी है। अगर और मोटा आप चाहते हैं तो इसमें और भी कपड़े हम डाल सकते हैं। तो कपड़े जैसे हमारे पास पुराने दुपट्टे होते हैं वो भी हम डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं जो आपके पास पुराना है, क्योंकि ये अंदर में ही रहेगा। और इसके बाद अगर यहाँ पे आपको ये पीस लगाना है तो ये भी लगा सकते हैं, लेकिन ये नीचे ही रहेगा तो ये भी हम रख सकते हैं। तो तीनों कपड़ों को एकदम सेट करके रख लेना है, कोई भी सलबट हमारा अंदर नहीं रहना चाहिए। इसके बाद हम पिन अप कर लेंगे कपड़े को, क्योंकि सिलाई लगानी है, कपड़ा हिले ना हमारा, तो थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें पिन्स लगा लेनी है। कपड़े को एकदम सेट करके यहाँ पर पिन्स लगा दी है। अब हमें सिलाई लगानी है, तो यहाँ से हमें किनारे से सिलाई लगानी है चारों ओर से, जिससे ये सारे कपड़े जो भी हमारे अंदर डाले हैं तो एकदम सेट हो जाएं। यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब ये तीनों कपड़े हमारे जुड़ चुके हैं, तो एकदम हमारा ये सेट हो गया है कपड़ा। इसके बाद हमें यहाँ पर जैसे ये कपड़ा हमारा इस तरह से ही है, तो यहाँ पर हमें बॉर्डर लगाना है। तो ये मैं रेड कलर का लगाऊंगी। तो रेड कलर की ये स्ट्रिप्स कट की है। तो ये स्ट्रिप्स जैसे चौड़े में मैंने ली है साढ़े तीन इंचेस। तो ये स्ट्रिप्स हमें इसके बराबर लेनी है, तो ये यहाँ पर लगेगी। सबसे पहले हमें ये साइडों की लगानी है। तो लगाएंगे कैसे, जैसे इस तरह से कप ये रखा है मैंने ये पीस, तो इस पीस को हमें यहाँ पर ऐसे रखना है। जो सिलाई की लाइन है इसी के ऊपर सिलाई लगा देनी है। ये भी इसी तरह लगाएंगे। तो ये दोनों स्ट्रिप्स यहाँ पर लगा दी हैं। अब यहाँ पर हमें इस तरह इसे आधा इंच तक फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ अच्छी फिनिशिंग लानी है, तो यहाँ पर मैंने ये आधा इंच तक इस तरह से प्रेस कर दी है यहाँ पे। तो जब हम इस तरह फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगाएंगे तो एकदम फिनिशिंग में हमारी सिलाई आएगी। तो अब इस स्ट्रिप्स को हमें इस तरह उठाना है और ये सिलाई है पहले की, इसके ऊपर ऐसे रखना है और यहाँ पर सिलाई लगाते जाना है। यहाँ तक सिलाई लगा देंगे, ये भी इसी तरह सिलाई लगाएंगे। तो दोनों पर मैंने इस तरह से ये किनारे से सिलाई लगानी है। दोनों स्ट्रिप्स लग गई हैं, अब इस साइड की लगानी है। तो ये स्ट्रिप्स है, इसे हमें इसके नीचे ऐसे रखना है और ये स्ट्रिप्स हमें जैसे आधा आधा इंच एक्स्ट्रा लेनी है, आधा या पौना इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ से जैसे है और यहाँ से ये ज़्यादा है तो थोड़ा हम दोनों साइड में जैसे एक एक इंच ले लेंगे। तो यहाँ पर हम सिलाई कैसे लगाएंगे, जो एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है इसे हमें पहले इस तरह से फोल्ड कर लेना है और यहाँ से सिलाई ये भी इसी तरह फोल्ड कर लेना है अंदर को और यहाँ से सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई मैंने यहाँ पर लगा दी है। अब ये कपड़ा फोल्ड किया है अंदर को, अब इसे हमें इस तरह से ऐसे लेना है। तो देखिए हमारा इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पे जब हम फोल्ड करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी इसको फोल्ड करने में। इसी तरह ये दूसरी साइड का है, ये भी ऐसे इस तरह से आ गया है। तो ये यहाँ पर मैंने प्रेस कर दी है। जैसे ये हमारा फोल्ड किया हुआ कपड़ा है इस तरह से है, यहाँ प्रेस कर लेंगे और आधा आधा इंच ऐसे फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद इस कपड़े को हमें इस तरह ये जो सिलाई है हमारी इसके ऊपर ऐसे रखना है और यहाँ से सिलाई लगा देनी है। तो ये हमारा देखिए हमें फोल्ड नहीं करना पड़ेगा, इस तरह से हमारा ये फोल्ड हो जाएगा और फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। यहाँ पर सिलाई लगा देते हैं, यहाँ पर सिलाई लगा दी है। तो ये हमारा जैसे कॉर्नर है, यहाँ से लेके यहाँ तक इस तरह से सिलाई लगाएंगे और ये भी हमें यहाँ पर भी लगा देनी है। इसी तरह दूसरी साइड में भी हमें ये स्ट्रिप्स लगा देनी है। फ्रेंड्स अब देखिए ये चारों ओर मैंने स्ट्रिप्स लगा दी है। तो देखिए हमारी कितनी फिनिशिंग के साथ ये स्ट्रिप्स लगी है। तो ये मैंने जैसे doormat बनाया है, इसका हम yoga mat भी यूज़ कर सकते हैं या टेबल के ऊपर भी कवर बना सकते हैं इस तरह से। तो कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं इस डिज़ाइन से। वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो में।